अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है laws of boolean algebra. ठीक है, तो इससे पहले जो हमने इससे रिलेटेड चार पॉइंट्स पढ़े हैं, कौन-कौन से हमने पढ़े थे? Boolean proposition, truth values, logical operators जिसमें एंड और नॉट ऑपरेशंस थे, और फोर्थ पॉइंट हमने पढ़ा था ट्रुथ टेबल। अब जो boolean algebra का पांचवा पॉइंट है वो है laws of boolean algebra. ठीक है, अब हमने laws पढ़ने हैं। ठीक है, तो ये पहले भी आपने laws मैथ में देखे होंगे, commutative law, associative law, different laws हैं। तो जस्ट इसका क्या करना है, हमने उसका एक्सप्रेशन देखना है और उसका एक ट्रुथ टेबल बनाना है बस, और कुछ भी नहीं करना हमने। तो देख लेते हैं, the laws of Boolean algebra helps us to simplify complex Boolean expression. ये क्या हेल्प करता है कि जो कॉम्प्लेक्स हमारे पास एक्सप्रेशन है ना, उसको क्या करता है, सिंप्लीफाई करता है। ये जो हमारे पास laws जो है, ठीक है, उसको सिंप्लीफाई करते हैं। Some laws are discussed in the following, ये आपने कट कर देना है, ये आपने एक लाइन करनी है कि laws किस लिए होते हैं। The laws of Boolean algebra helps us to simplify complex Boolean expression. ठीक है, ये आपको एमसीक्यूज आ सकता है या शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है, तो ये इसका आ, मतलब किस लिए यूज़ होते हैं laws of Boolean algebra, तो आप इसको इस लाइन में लिख सकते हैं। ठीक है, तो पहला लॉ कौन सा है हमारे पास, commutative law. Commutative law में क्या करना है आपने, ये कुछ भी नहीं करना, सारा आपने कट कर देना है। जस्ट आपने क्या करना है, commutative law की हेडिंग देनी है और उसके बाद आपने A dot B is equal to B dot A, ये आपने पहले भी पढ़ा होगा मैथ में, हर जगह पर commutative law इस्तेमाल, ये आपने पहले भी पढ़ा होगा हर जगह पर commutative law क्या होता है, A dot B is equal to B dot A. ठीक है, तो यानी कि दो वेरिएबल को हम मल्टीप्लाई करें और अगर वेरिएबल की अगर हम पोजीशन चेंज कर लें तो उसका रिज़ल्ट क्या होता है, हमेशा सेम होता है। तो आपने ये भी कट कर देना है, जस्ट आपने ये एक्सप्रेशन लिखना है। ठीक है, आपने ये हेडिंग देनी है, ये एक्सप्रेशन लिखना है। उसके बाद दूसरा एक्सप्रेशन क्या है, ये, ये मल्टीप्लाई के केस में था यानी कि डॉट के केस में, ये प्लस यानी कि और के केस में देखना है हमने। ठीक है, तो ये एंड था, ये क्या है और, ये हमने पढ़ा था ना कि डॉट से हम एंड रिप्रेजेंट करते हैं और प्लस से हम और रिप्रेजेंट करते हैं। तो दूसरा एक्सप्रेशन आपने ये लिखना है। ठीक है, ये लिखने के बाद आपने ये लिखना है और ये लिखना है, उसके बाद ये लाइन भी आपने सारी कट कर देनी है। ठीक हो गया। अच्छा जी, आगे नेक्स्ट क्या है आपके, we we can use truth table. अच्छा जी, अब आगे क्या है, we can use truth table. अब आपने हमने ये जो एक्सप्रेशन है ना, उनके जस्ट ट्रुथ टेबल बनाने हैं। ठीक है, हेडिंग देनी है, Laws लिखने हैं, यानी कि उसका एक्सप्रेशन, यानी कि उसका एक्सप्रेशन लिखना है और उसका क्या करना है, आपने टेबल बना देने हैं। टेबल बनाने हैं अब हमने। अब इसमें हमने सबसे पहले हमने ये देखना है कि हमारे पास कितने वेरिएबल हैं। तो कितने वेरिएबल इसमें, दो, ठीक है, इसमें भी दो हैं और इसमें भी दो हैं। इसको हमने अलग इसका टेबल बनाना है, इसका हमने अलग टेबल बनाना है। सबसे पहले हम इसका बना लेते हैं। तो हमने ये भी सारा कट कर देना है, आपने ये कुछ भी नहीं लिखना, ठीक है। ये करने के बाद आपने क्या करना है, ये वाले इस, इस वाले एक्सप्रेशन का आपने क्या करना है, टेबल बनाना शुरू कर देना है, ठीक है। टेबल किस तरीके से बनाना है आपके पास, आपने दो बना लेने हैं कॉलम, ठीक है। जैसे पी क्यू बनाया था लास्ट में, इसी तरह पी क्यू समझे कि वो जो पी था वो ए है और क्यू बी है, सिर्फ वेरिएबल चेंज हुए हैं, सारा कुछ वैसे ही करना है। ये ए और बी लिख दिया उन्होंने, तो पीछे क्या था हमारे पास, पी और क्यू, ठीक है। उसी तरीके से एक आपने फॉल्स कर देना है, एक ट्रू, एक फॉल्स कर देना है, एक ट्रू कर देना है, ठीक है। पीछे क्या था, एक ट्रू था, एक फॉल्स था, एक ट्रू था, फॉल्स था, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। सिर्फ हमने क्या करना है कि एक फॉल्स लेना है और एक ट्रू लेना है, एक फॉल्स लेना है और एक ट्रू लेना है इस वाले कॉलम में, पहले वाले कॉलम में। दूसरा दूसरा जो वेरिएबल का कॉलम है उसमें हमने क्या करना है, दो फॉल्स लेने हैं, दो ट्रू, ठीक है। ये पहले दो ट्रू आ सकते हैं, दो फॉल्स, ये आप इसकी चेंज कर सकते हैं। पी क्यू में डिफरेंट था ना, पी क्यू में ये था, एक तो दिखा देती हूँ आप लोगों को। पी क्यू में ये था कि पहले ट्रू था, फिर फॉल्स था, फिर पहले ट्रू था, फिर फॉल्स था, फिर दो ट्रू थे, दो फॉल्स थे, यानी कि उन्होंने पहले किस क्या लिया, ट्रू। तो इसमें, इसमें क्या है आपका, इसमें क्या कर दिया उसने, पहले false true false true false false true true, ठीक है, दो फॉल्स टू ट्रू, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप चाहे वैसे ही बना लें, ठीक है। तो मैं वैसे ही बना बना के आपको दिखाती हूँ जिस तरह हमने पहले किया है। तो आप जो है ना एक तरीका आप देख लेना आपने कैसे करना है और उसी को फॉलो करना है आपने, ठीक है। तो हमारे पास एक्सप्रेशन क्या है, एक्सप्रेशन हमारे पास है A dot B is equal to B dot A. इसको हमने ना ट्रूथ टेबल इसका बनाना है और प्रूव करना है कि ये वाला और ये वाला इक्वल है। वो कैसे प्रूव करना है, सबसे पहले देखना है वेरिएबल कितने हैं, दो हैं, बी ए या ए बी जो भी है, दो ही वेरिएबल है ना, तो हमने दो कॉलम बना लेने हैं। सबसे पहले हमने वेरिएबल के हिसाब से उतने कॉलम बना लेने हैं। तो हमारे पास ये आ गया ए और ये आ गया बी। जितने भी हमारे वेरिएबल होंगे यहाँ पर सी ओ डी ओ ई ओ, तो वो हमने इस, इस वाली साइड से, इस वाली साइड से ना, जिस साइड से हम राइट हैंड से लिख रहे होते हैं उस वाली साइड से आपने स्टार्ट करना है लिखना। हाँ जी, पहले क्या है, इस वाली साइड से लिखना स्टार्ट कर दे, कर देते हैं। पहला ट्रू, दूसरा फॉल्स, पहला ट्रू, दूसरा फॉल्स।
जब हमारे पास दो वेरिएबल होंगे तो हमने चार वैल्यूज़ लेनी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि टू की पावर होती है, ये टू की पावर लेनी है टू, तो इसका, इसका आंसर आता है चार। तो यानी कि दो अगर वैल्यूज़ मौजूद हैं, यहाँ पर दो वेरिएबल मौजूद हैं, तो हमने टू की पावर जितने नंबर ऑफ वेरिएबल है वो ले लेनी है और उतने क्या आ जाएंगी, ऑप्शंस आ जाएंगी। अगर टू की पावर थ्री है तो एट, एट हम बनाएंगे रोज़, ठीक है। तो जितने हमारे पास वेरिएबल होते हैं उस हिसाब से हम बनाते हैं। तो आपके पास ज़्यादा आप इसको मत सोचें, आपने बस क्या करना है, अगर टू की पावर, अगर तो दो वेरिएबल है तो चार आपने वैल्यूज़ बना देनी है ये, और अगर आपके पास तीन वेरिएबल हैं ए बी सी या एक्स वाई ज़ी, तो आपने क्या बना देनी है, आपने आठ वैल्यूज़ बना देनी है, ठीक है। आगे हम करेंगे, आपको समझ आ जाएगी। अभी क्या हमने किया है, ए और बी था, हमने ले लिया, दो वेरिएबल थे तो हमने दो की पावर दो हो तो इस इक्वल टू फोर होता है, तो हमने फोर फोर रोज़ ले ली हमने, ठीक है। तो हमने क्या किया, ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स कर लिया। अब दूसरे वाले कॉलम में हमेशा आप दो ट्रू दो फॉल्स लिखेंगे, ठीक है, ठीक हो गया। नेक्स्ट क्या है, आपने हमारे पास हमने फाइंड क्या करना है, ए डॉट बी। तो ए डॉट बी फाइंड करने के लिए हम करेंगे यहाँ पर ए डॉट बी लगाएंगे और हमने क्या करना है, इस दोनों का एंड फाइंड कर लेना है। ये एंड ऑपरेटर है ना, तो एंड वाले ऑपरेटर में हमने क्या पढ़ा था, अगर दोनों ट्रू हैं तो ट्रू होगा, अदरवाइज क्या होगा, फॉल्स, ठीक है। यानी कि अगर एक भी फॉल्स होगा तो मैंने आंसर क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। ये दोनों ट्रू है तो इसका आंसर ट्रू आ जाएगा। इसमें से हमें ये फॉल्स नज़र आ गया तो इसका आंसर फॉल्स हो जाएगा। इसमें भी यहाँ पर भी हमें एक फॉल्स नज़र आ गया तो इसका आंसर भी फॉल्स हो जाएगा। तो ये है ही फॉल्स, तो इस, ये भी क्या आंसर आ जाएगा आपका, फॉल्स आ जाएगा। ए डॉट बी फाइंड हो गया। अब अगला हमने क्या फाइंड करना है, बी डॉट ए। तो हमने बी डॉट ए भी फाइंड कर लेना है। अब हमने, हमने क्या करना है, इसका और इसका एंड लेना है। तो ट्रू ट्रू क्या होता है, ट्रू, इसका भी एंड ही है, यानी कि तभी ट्रू होगा जब दोनों ट्रू होंगे। फॉल्स ट्रू फॉल्स आ गया तो फॉल्स, ट्रू फॉल्स फॉल्स मिल गया तो फॉल्स, दोनों फॉल्स है तो फॉल्स। अब आप गौर करें कि दोनों चीज़ें आपस में मैच कर रही हैं, यानी कि ए डॉट बी का कॉलम और बी डॉट ए का कॉलम दोनों क्या कर रहे हैं, आपस में मैच कर रहे हैं। तो हमने क्या करना है भाई, हाई प्रूव हो गया हमारे पास, हैंड्स प्रूव्ड, जिस तरह हम मैथ में लिखते हैं A dot B is equal to B dot A, ठीक है। बस आपने इतना ही करना है। उसके बाद आपने इसका और का भी बना लेना है आपने टेबल, ठीक है। वो कैसे बनाना है वो भी देख लेते हैं। अब हमारे पास दूसरा एक्सप्रेशन था, हम उसका भी बना लेते हैं। वो दूसरा एक्सप्रेशन हमारे पास क्या था, A plus B is equal to B plus A, ठीक है।
अच्छा जी, ये भी दो वेरिएबल है, ठीक है, दो वेरिएबल तो, तो हमारे पास कितनी आएंगी रोज़, चार रोज़ आएंगी, ठीक है। तो चार रोज़ हमने बना लेनी है दो कॉलम के साथ, क्योंकि हमारे पास दो ही हमारे पास वेरिएबल है, बी और ए, ठीक है, ए बी, ए बी हमने बना लिया। यहाँ पर हम लिखेंगे ट्रू फॉल्स, उसी तरीके से ट्रू फॉल्स, दो ट्रू दो फॉल्स, ठीक हो गया। अब हमने क्या फाइंड करना है, ए प्लस बी, तो ए प्लस बी फाइंड करना है, यानी कि और ऑपरेशन। और ऑपरेशन में क्या था हमारे पास, अगर कोई एक भी ट्रू होगा तो आंसर ट्रू होगा, जब सब फॉल्स होंगी तो आंसर क्या आएगा, फॉल्स आएगा। यानी कि अगर एक ट्रू भी मिल जाती है तो हमारा आंसर क्या आएगा, ट्रू। तो ये दोनों ट्रू है तो आंसर ट्रू, इसमें से ये ट्रू मिल गया तो ये आंसर ट्रू, इसमें से ये ट्रू मिल गया तो आंसर ट्रू, इसमें से कोई ट्रू नहीं है तो आंसर क्या आएगा, फॉल्स आएगा। इसी तरीके से हमने फाइंड कर लेना है बी प्लस ए, हमने फाइंड कर लेना है बी प्लस ए। तो बी प्लस ए में क्या है, इधर से इधर तक, इधर की तरफ जाना है, इधर से इधर की तरफ जाना है, true true true, false true true, true false true, false false false. तो आप गौर करें ये वाला कॉलम और ये वाला कॉलम क्या है, इक्वल है, तो हमारा क्या हो गया, प्रूफ हो गया, A plus B is equal to B plus A, ठीक है, Commutative law, ठीक है।
ये हमारा था।
जो अगला पेज है उसमें से जो ये तीन लाइनें हैं ये आपने कट कर देनी है, ठीक है। तो आज के लिए Commutative law ही काफ़ी है। तो नेक्स्ट जो है हम देखेंगे एसोसिएटिव लॉ। अल्लाह हाफिज़।
स्टूडेंट्स, अगर आप चाहते हैं कि मेरी हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले तो please like, subscribe and share the video.